लगातार तीसरी बार नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री बनने जा रहे हैं 9 जून को शपत ग्रेंड समारों की तैयारियां भी जोर शोर से चल रही है साथ देशों के मेमान इस शपत ग्रेंड समारों में हिस्सा लेंगे देश से लेकर दुनिया भर के निगाहें अब नरेंद्र मोदी पर लगी हुई हैं और अब देखना ये है कि प्रधान मंत्री बनते ही नरेंद्र मोदी आखिर कौन कौन से बड़े फैसले लेते हैं नौ जून को श्रपत मोदी 3.4 लोग समाच चुनाओ के परिडामों के बाद एक चीज जो तै हो गई वो ये कि अन्डिये ही तीसरी मरतबा सरकार बनाने जा रही है और उसके नेता प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी होंगी एन्डिये के घटक दुरों के पून समर्थन के बाद 9 जून को मोदी 3 री बार पी एम पद की शरपत लिंगी एन्डिये संसदी दल के नेता नेंद्र मोदी 9 जून को लागतार 3 री बार प्रधान मंत्री पद की शरपत लिंगी यंडिये के संसदी दल के नेता वो लोगशभा के नेता के रूप में मानि नरेंद्र मोदी जी के नाम का प्रस्ताव करता हूँ हमारी पार्टी जनता दल युनाइटेड भारतिय जनता पार्टी संसदी दल के नेता आदर नेंद्र मोदी जी को भारत के प्रधान मंत्री पद के लिए समर्थन देती है मैं अपनी पार्टी अपना दल की योड से एंडिये संसदी दल के नेता के पद पर मानिनी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नाम का पूरे दिल से समर्थन करती हूँ मैं हमारे बास अब ठाकरे जी के विचार वाली शिव सेना के पार्टी तरफ से पूरा समर्थन देता हूँ मैं चराग पासवान मेरी पार्टी लोग जन्शक्ती पार्टी रामवलास की तरफ से एंडिये संसद्य दल के नेता पत पर श्री नरेंद्र मोदी जी के नाम का समर्थ संकरता हूँ राश्वपती द्रोपदी मुर्मू ने पियम मोदी को दही चीनी खिला कर उन्हें सरकार भराने का अमंद्र दिया है नौ जून को शाम सवा साथ बजे श्रपत ग्रहन समारो होगा जिसको लेकर जबरदस्त तैयारियां चल रही हैं नौ जून को नरेंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री पत के तौर पर लगातार तीसरी वार शपत लेने जा रहे हैं राश्पती मुर्मू ने मनोनीत प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को दही चीनी खिलाकर किंद्र में NDA सरकार बनाने के लिए निमंत्रण दिया मोधी थी पॉंटो केविनिट का चेहरा क्या होगा इस पर पूरे देश की नजरें टिकी हुई है हलाकि अभी तक ये सामने नहीं आ पाया है कि किस दल को क्या पॉर्टफोलियो मिलेगा काल प्रधान मंत्री जी सपत लेगा एक नया युगो का सुरुवाद होगा उसका पहले हनुमान जी फिर रामलाला कि बहुत बरिया करिया कल हो मुडी जी का पास साल में भारत का वैभव और बारे हम विश्व गुरु बने ये एक महा समुद्र है जैसे पान्सव बियाली सिद है कभी भाइग में ये सिद आएगा कर दूसरा बार हो दूसरा सिद आएगा तो उसमें बहुत परने का कोई फाइदा नहीं है प्रधान मंत्री कुन बना वही देखना है कभी उपी में जीतेगा, कभी बिहार में जीतेगा, कभी दोनों स्थेट में जीतेगा सुनाओ में तो पॉलिटिक से एक अलग बात भी मनोनित पीएम मोदी तीसरी बार पीएम बनने जा रहे हैं इधर जेडियू निता केसी त्यागी ने बड़ा दावा करते हुए कहा है कि इंडिया गटवंदन ने मुख्यमंत्री नितिश कुमार को इंडिया ब्लॉक की ओर से प्रधार्मत्री का पद आफर किया गया है जिसे नितिश कुमार ने तुरंट ठुकरा दिया है हाला कि कॉंग्रिस ने जेडियू के दावे को सीरे से खारिस कर दिया है जिन लोगों ने नितिश कुमार जी को इंडिया गटवंदन के संयूजक के योग भी नहीं माना उन लोगों ने अंतिम छण तक नितिश कुमार जी के नेत्रुत में उनके प्रधानमंत्री होते हुए नहीं सरकार गठन हो ऐसे प्रफोजिल्स भेजे हम इंडी गठबंदन में अपनी प्राटी की और नेता की भूमिका को लेकर के काफी आसानवित थे लेकिन कांग्रिस पार्टी के और कुछ और दलों के नेताओं ने इस्तिती को खराब किया जिसकी वज़े से हम गठबंदन से बाहर आए और एंडी गठबंदन को मजबूत करने का काम किया इतिहास गवा है नितीश जी के इंडी छोड़ने के बाद ही उनकी हवा खराब ही औ और एंडी का परचार-परसारती जी से सुरू हो गया अब उसी तरफ तांजनकारी हमारे पस नहीं है कि या ओफर खुला है आपको जवाब मिल गया क्या भविश्य में सर नितीश जी को प्रदानगत्री का ओफर दिया जा सकता है आपको जवाब मिल गया इससे पहले नेरे द्रमोदी को साथ जुनको लागतार तीसरी बार NDA का नेता चुना गया पुराने संसद होन के सेंट्रल हॉल में NDA संसदिय दल की बैठक हुई इसमें NDA के सभी 293 लोग सभासांसदो राज सभासांसद और सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और डिप्टी सीम की मौजोद्गी में सुबग 11 बजे इस पर मुह नगाई गी इसके बाद NDA ने दोपहर 3 बजे सरकार बनाने का दावा पेश किया गड़बंदन के नेताओं ने राष्टपती द्रौपदी मुर्मू को समर्थन का पत्र सौपा फिर शाम 6 बजे मोदी राष्टपती द्रौपदी मुर्मू से मिले राष्टपती ने उन्हें सरकार बनाने का नियोता दिया पैठा के बाद मोदी ने बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवानी, मुर्ली मनोहर जोश्री और पूर्वराश्ट्रपती रामनाद कोविन से उनके घर जाकर भेट की 9 जून को श्रपत मोदी 3.4 इधर पधानमंत्री नेंद मोदी के लागताद तीसरी बार श्रपत लेने से पहले एंडिये के 9 निवराचित सांसत कैबिनेट मंत्रियों की सूची को अंतीम रुप देने के लिए बैचको का दौर चल रहा है कल शाम एक भब्ब समारों में पिये मोदी और उनकी नई कैबिनेट के सदस श्रपत लेंगे 9 जून के बाद ऐसे पहले प्रधानमंत्री होंगे जो लागतार तीसरी बार श्रपत लेंगे बीजेपी ने 2014 में 282 सीटे और 2019 में 303 सीटे जीती इस वार 240 सीटे हासिल की है लेकिन NBA सहीयोगियों के मदद से चंदरबावू नाइडियों की टीडीपी 16 सीटे और निदेश कुमार की जेडियों की बारस सीटों के जरिये बहुमत के आखरे को पार कर गई है और 293 सीटे हासिल की है यह हम सब के लिए उस्सा की बात है इसी लक्षे की और हम लोग सब मिलकर प्रयासरत भी थे कि मेरे प्रधान मंतरी तीसी बार देश के प्रधान मंतरी बने मेरे लिए तो सुभाविक सी बात है बहुत जादा खुशी का ये लमहा है दो हजार चौदा से ही इसी सोच के साथ में एंडिये सरकार एंडिये कड़वन्धन के साथ में जड़ा भी था उस वग्ष अपना यही था कि मेरे प्रधान मंतरी जो उसक्त प्रधान का गवाँ है कि हमेशा एंडिये को मजबूत करने के लिए नरेंद्र मोदी ने काम किया है नबे के दशक में जब बीजेपी पूरे देश में अपने पांपसार रही थी तब उस नेता के मुदापिक नरेंद्र मोदी ने कई राज्यों में बीजेपी की सरकार बनाने में तो पूर्ण भूमिकाने बाई देख NDA में कई दलतों ऐसे हैं जिनके नेता साफ कह रहे हैं कि वो सिर्फ नेंद मोदी को देश का प्रधान मंत्री बनते हुई देखना चाहते हैं उन्हें किसी भी पद की लालसा नहीं है नेत मोदी 9 जून 2024 की शाम 7 बजे लगातार 30 वर्ध प्रधान मंत्री पद की शपत लेंगी सुत्रों के मुदाबिक मोदी के साथ इंडिये के 14 सयोगी दलों के 18 सांसत भी मंत्री पद की शपत ले सकते हैं इनमें साथ कैबिनेट और बाकी 11 स्वतंत परभार और राज्यमंत्री के रुप में शपत ले सकते हैं हलाकि इसके आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है माना जा रहा है कि तीन दर्जन से अधिक सांसत मंत्री पद की शपत ले सकते हैं कि टीडिपी और जेडियू से दोदो और श्रीवसेना से एक कैबिनेट मंत्री बन सकते हैं सुत्रों का कहना है कि इसके आलावा न्सीपी लजेपी और जेडियेस के कोटे से कैबिनेट मंत्री शपत ले सकते हैं कल नरिंद्र मोदी जी तीसरी वारिश देश के प्रधान मंतरी के रूप में सपत लेंगे और मैं जो पिछले दस साल से उनके साथ काम कर रहा हूँ मेरा विस्वास है कि ये पांच साल देश के लिए एक बहुत बड़े उडान का समय है बहुत कुछ देश सकारात्मक देखेगा और मैं जितने लोगों से मिलके आया हूँ सब लोग बस एक ही बात कह रहे हैं मोदी जी को मेरा मेरे तरफ से बढ़ाई दे देना ये भारत का विकसित भारत का रास्ता खुल रहा है मैं बावावी सुनात को बारव बार आभार प्रकट करता हूँ इधा नरेंद्र बूदिक श्रपतगरण समारो के जवरदस्त तैयारिया चल रही है राष्टपरती भवन में नौ जुन को श्राम सावा साथ बजे श्रपत गरहन समारो शुरू हो जाएगा श्रपत गरहन समारो में हिस्सा लेने के लिए कई देशों के राष्टर आध्यक्ष पहुँच रहे हैं उनके स्वागत में पोस्टर लगाए गए हैं जिसमें सभी विदेश्री मेहमानों के साथ प्रधानमंत्री नेद्न मोदी की तस्वीर लगाई गई है श्रिलंका के राष्टपती रानिल विक्रम सिंगे श्रपत गरहन समारो में शामिल हो रहे हैं मालदीव के राष्टपती डॉक्टर मोहमब मुईजू भी श्रपत गरहन समारो में शामिल हो रहे हैं सेशल्स के रूप राष्टपती अहमद अफीफ आ रहे हैं बागला देश की प्रधान मंत्री श्रिक हसीना श्रपत गर्ण समारों में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुँचकी है मौरिश रस के प्रधान मंत्री प्रविंद कुमार जगनौत श्रपत गर्ण समारों में शामिल हो रहे हैं नेपाल के प्रधान मंत्री पुस्पकुमार डहल प्रचंड भी शपत गहन समारों में आ रहे हैं भुटान के प्रधान मंत्री शेरिंग टूंबे शपत गहन समारों में शामिल होंगी शपत गहन समारों के लिए दिल्ली की सुरक्षा बढ़ा दी गई है राश्टपती भौन की सुरक्षा के लिए अर्ध सैनिक बलों की पाँच कमपनी ड्रोन स्नाइपर की तैनाती की गई है इसके लमा बिदेशी महमानों को राजधानी दिल्ली के ताज लीला ओबराए और क्लैरिजर जैसे होटलों में ठहरानी की व्यवस्था की गई है जिसके के लिए होटलों को सुरक्षा घेरे में ले लिया गया है हम आपको बता दे कि मनोनीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपत ग्रहण समारोह के लिए साथ देशों के राश्ट्र प्रमुख शामिल होने के लिए यहां दिल्ली आ रहे हैं अब देश से लेकर दुनिया भर की निगाहे 9 जून यानि कलपटी की हैं जब मनोनीत प्रधार मंत्री पत के शपत लेंगे अबड़नाह कर दो को झाहे हैं झाल झाल